दोस्तों कहावात है कि मर्तववा इंसान कभी जूट नहीं बोलता। ये शाद इसले भी सच्छा है कि मर्तववा इंसान के पास खोने के लिए कुछ होता इनहीं क्योंकि उसको ऐसास हो चुका होता है कि अब उसका आखरी टाइम आगया है और इसके बाद बै किसी को अपने वारे में अच्छा है बुरा कुछ नहीं बता पाएगा और ये पश्टावे की पहली स्टार्टिंग होती है जब हम पूरा जीवन खुद को बहतर इंसान बनाने मों गुजार देते हैं लेकिन जिन्दिगी के लाश्ट टाइम में यह सब कुछ खतम होने का होता है तो कुछ भी माहिने नहीं रखता है माहिने रखता है तो केवल यह कि हम कैसे जीएं और हमने क्या सही किया और क्या गलत ऐसा क्या किया जो नहीं करना चाहिए था दोस्तों जो मौत नजजिक होती है तो इंसान इन सभी अच्छी बरे पलों को याद करता है जो उसके जीवन में सबसे नजदीक रहे और जिन्होंने उनकी जीवन के रुप को मोड़ दिया किर साथ जाता है तो अच्छी बुरी यादे और कुछ पष्टाना इनसान के अंतिम दिनों में पष्टावे पर ब्रॉणी बेर की एक किताब ने तहल का मचा दिया हम उस किताब के टॉप पाँच पष्टावों पर चर्चा करेंगे जो ब्रॉणी बेर ने अपनी बैस सेलिंग किताब में लिखे हैं नमर एक काश में दूसरों के अनुसार ना जी कर अपने अनुसार जीने की हिम्मद जोटा पाथा दोस्तों यह सबसे ज़्यादा सामान ने तहर बच्टावा है इसमें यह भी शामिल था कि जब तक हम यह महसूस करते हैं कि अच्छा सास्ती ही जिन्दी के जीने की रहा देता है तब तक समय हाँ से निकल जुका होता है ब्रॉनी बेर ने बताए कि उन्होंने चितने भी मरीजों को अपचार किया लगबग सभी को यह रिग्रेट था और उन्होंने अपने रिष्टों को समय ना दे पाने की गल्ती की और हम सभी ज़्यादा तर यही करते हैं ज़्यादा तर मरीजों को पश्टावा था कि उन्होंने अपना अधिकतर टाइम अपने काम को ही दिया, काम भी खर्च किया, उसमें से हर एक ने कहा कि थोड़ा टाइम वो अपने परिवार को दे देते, परिवार के लिए समय निकाल देते तो ज़्यादा अच्छा होता दोस्तों बहुत सारे लोगों ने अपनी बहुत सारे लोगों को केवल इसलिए घला गोट दिया तक कि शान्ती बनी रहे और एक वो एक एवरेज लाइफ जीत रहे वे अपनी वास्तविक स्किल्स यानि योगता के नुशार उची जगे नहीं पा सके इस बात की करवाहट औ और अशन्तोष उन्हें जरूर होता है लास समय पार नमबर चार काश में अपने बच्पन के दोस्तों से मिल पाता ब्रौनी बेर के नुशार अक्सर लोगों की मृत्तु के नजदिक होने पर उपने प्राने दोस्तों को बहुत याद करते हैं अधिक तर तो जिंदिगी मे इतने उलजगे हैं कि उन्होंने कई वर्षों से अपने फ्रेंट्स को कॉल या मिलने की हिम्मत ही नहीं की ऐसे अक्सर सभी के साथ होता है पर लास्ट टाइम पर ही हमें पच्टावा होता है कि काश हमने अपने दोस्तों के लिए थोड़ा समय निकाल लिया होता दोस्तों कई लोगों को जीवन के अन्त समय में यह पता ही नहीं चलता है यानि कि वह अपनी मर्जी से जब चाय कुश हो सकते हैं और इसमें कोई भी बहरी चीज अर्चन प्रदा नहीं करती बश्रते हम अपनी गुलामी वाली मानसिता से बाहर निकले तो दोस्तों आप क् सब्सक्राइब जरू कर लें थैंकी दोस्तों मिलते हैं बहुत जब एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद